दोस्तों नमस्कार मैं हूं डाक्टर प्रालाद प्रशाद जनल फीशियन दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दी कभी रंदन है मेरे पहरे दोस्तों मैं समझते हूं आप लोग भी निरोग और स्वस्त होंगे तो अच्छी बात है आप लोग जानते होने कि मैं प्रतिन आपनों के लिए झानकारी नइने विमारियां नेने समधान आपनों के लिए खोईता रहता हूं ओ जो मेरे उपर है आप लोग इसका निसुर्क फायदा लें खोई-सुर्क देरा नहीं होता है दोस्तों आप लोग मेरे चैनल को सब्सकाइब करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट भी करें मेरा होसला जाफाई आप लोग करते रहें दोस्तों मैं कभी भी अपने तस्वकों के लिए सही चीजें सही जनकारी देता हूँ मेरे किसी वीडियोज पे कोई फेक जनकारी या गुमरा करमल जनकारी नहीं होती है दोस्तों मैं एक प्राइबिट सुर्ण डॉक्टर हूँ मैं अपने 24 घंटे मैं मरीजियों के पबलिक बीच में ही रहता हूँ अतर आप लोग मेरी वीडियो को ध्याय सुने और समझे और इंड तक देखें दोस्तों आप लोग से रिक्वेश्ट है जैए आप लोग कोई तकलीप हो कोई विमारी हो कोई परशानी हो कोई दिकत प्रिज मेरे वीडियो में कमेंट करें मैं आप लोगों को समधान दूँगा आपको इलाज बताऊंगा आपके साथ मैं चैट करूँगा जो निसिर्क होगा कोई इसके लिए सुल्क दे नहीं होगा दोस्तों चलिए आज मैं एक विषय लेके आया हूँ गुढ़ल के फूल गुढ़ल का फूल यहां यहां रोगों का काल है जिन भाईयों का शादी होने वाला हो प्लीज इस विडियो को जरूर देखें आपको समझे ना दोस्तों यह फूल देख रहे हो यह गुढ़ल का फू यहां यहां रोगों काल है शादी से पहले इसका जनकारी आवसले इसका परियोग आवसली करें दोस्तों आज एक मेरे पास फोन आया उस फोन वाले व्यक्ति ने शादी सेनके बाद अपने बीबी को लेके गोवा गया था वो हनीमून मनाने लेकिन वह इते फाक से वह सेक्शुल वीक था और वो कोर्स ले रहा था तो देसे दो चार पान दिन भीद गये बीबी उसको परसां करें थी भाई हनीमून कर मनाओगे कुलेट कर मनाओगे शुवागात कर मनाओगे तो चली गई दोस्तों उसने मेरे पास फोन किया पूछा इसका उपाए बताएं दोस्तों मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये साधी से पहले या जिनकी साधी होने वाली बंधू भाई और नजवान इस वीडियो के जरूर देखें और इन तक सुने और समझें दोस्तों कुड़ल का फूल कैसे या यह नहीं काल है मैं बताता हूं दोस्तों आपनों क्या करना है जैसे देखते हो यह गुड़ल का फूल पहले खाली हो या देख हो या देख रहे हो यह कली है यह दोनों कली ऐसे चार पाच कली यहा प्रति दिन मिक्सरी के साथ डली नहीं ठबा करके आपको खा जाना है क्लीरो के साथ इसको चबा चबाकर के मूमें धीरे से उपर से गाय का दूद जदी हो तो तीले बढ़िया रहें तो पानी पी सकते हो दोस्तों अब मैं बताता हूं यह कैसे योन रोगों काल है यह क्या-क्या फैदा करता है आप ध्याया सुनेंगे समझेंगे वीडियो में इंडी तक बने रहेंगे तब यह आप लोग समझ में आएगा मै लाज़ते हैं आलंगे वीडिशाय करते हैं συνहुंशन सुस्की दोस होता हो तो असका नास करता है स्गर पतन का क beast जलिदी आपका धातु फॉल नहीं होगा आप जल्दी नहीं जड़ोगे तो यहां सिखर्पतन का भी काल है दोस्तों यहां सेख्स टाइम को बढ़ाता है दोस्तों आप मन्चहा चाहो तो इसको डेली नियमित इस्तिमाल करके आपको मिर्च मसाले तलक चीजें नहीं खाना है और ब्रम्चेर का पालन करना है ध्यान रखें कोई बुरी आदित से परहेज करना है इसको लगता है डिरमा खाएंगे गारेंटी है कि यह सेक्स टाइम को आपका बढ़ा देगा मन चाहा आप समभग कर सकते हो दोस्तों पॉइंट नमबर पांच यह सेक्स में रूची पैदा लगोगे तो पॉइंट नमर छे जनी पैसाअ में धातु जाता है वता सब्रशन आखें पीसे क्लास्टा इन्डियम श्टाटिंग में भी लिए खत्म करते हैं व्यारू को दिन एक मतां पॉइंट नमर शाध क्षण और दोस्तों पॉइंट नमबर आठ यह नियां अपने आपको हीन भावन आपके नहीं कर सकता हूं बॉर्डर पर नहीं लड़ाई कर सकता हूं आप मतलब होपलेस हो निरास हो कि हमसे तो भाई सेक्स नहीं हो पाएगा बीबी को मैं संतुष्ट नहीं कर पाऊंगा तो इसको डिवर मैं इस्तमाल कर देखो आप वाह वाह कर उठोगे और आप सेक्स करने के आपके अंदर जो र अबे दिन करें आप बाज़पन दूर हो जाएगा और इसके आजमाय हुए नुकसे हैं अति प्राचीन आदी अनादी काल से नुकसा आजमाया जा रहे हैं और लोग जानते हैं रिसी मुनी तमाम बैद आचारे इसको जानते हैं मरीजों को बताते हैं सबको फैदा हुआ है और होता भी है और आगे भी होगा तो दोस्तों मैं समझत हैं अपले मेरी बातों को ध्याया सुने होंगे समझ गया होंगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार लाइक कर शेयर करो घंटी दबादो कमेंट भी करो मेरे तकि मेरा हुसाल आज़ा अज़ा बाराब